Hello friends, welcome to my channel sweet and sour love stories. मुझे पता है आप लोग मेरी नई फैन फिक्शन के लिए बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं, तो इसलिए आज आप लोगों के लिए मैं एक नई जियानवांग फैन फिक्शन लेकर आई हूँ। मेरे एक लिसनर ने मुझे एक वेंजो फैन फिक्शन के लिए कहा था और मैंने कहा था कि तेरा मेरा रिश्ता पुराना ख़त्म करके एक वेंजो फैन फिक्शन लेकर आऊँगी, पर I am so sorry, फिलहाल कुछ दिन मैं कोई बड़ी फैन फिक्शन नहीं लिख पाऊँगी। उसकी वजह है कि अभी बच्चों के एग्ज़ाम्स चल रहे हैं और सबको पता है बच्चों का एग्ज़ाम मतलब मम्मियों का एग्ज़ाम। तो जब तक ये एग्ज़ाम्स ख़त्म नहीं होते तब तक मैं ज़्यादा कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पाऊँगी और इसलिए मैं इस बार एक सिंपल कॉलेज लव स्टोरी लेकर आई हूँ। आप लोग सोचते होंगे कि मैं हमेशा कॉलेज स्टूडेंट्स को लेकर ही क्यों लिखती हूँ, क्योंकि कॉलेज में हज़ारों स्टूडेंट्स होते हैं और उस उम्र में लोगों को प्यार भी ज़्यादा होता है। और सबसे बड़ी बात यह है कि यूनिवर्सिटी या कॉलेज में कौन डेट कर रहा है और कौन किसके साथ क्या कर रहा है, ये सब गॉसिप्स बहुत ज़्यादा फैल जाती है। खासकर अगर वो प्यार करने वाले हॉस्टल में रहते हो तो क्या बात है। उनकी लव स्टोरी वो चाहकर भी छुपा नहीं पाते। ये जो मैं यूनिवर्सिटी की लव स्टोरीज आप लोगों को सुनाती हूँ, इनका इंस्पिरेशन मैं अपनी यूनिवर्सिटी लाइफ से ही लेती हूँ। मेरे क्लास में जितनी लड़कियाँ थी उससे पाँच गुना ज़्यादा लड़के थे और उनमें से ज़्यादातर लड़के हॉस्टल में ही रहते थे। मेरे हस्बैंड भी मेरे उन क्लासमेट्स में से ही एक हैं। मेरे इस फैन फिक्शन का इंस्पिरेशन भी मैंने उस टाइम के कुछ इंसिडेंट से ही लिया है। जब मैं हॉस्टल में रहती थी तब मेरे एक सीनियर भैया कहा करते थे कि गर्ल्स हॉस्टल की लड़कियां सब लेस्बियन होती हैं। उनके इस बात के जवाब में मैं कहा करती थी कि गर्ल्स हॉस्टल की लड़कियां लेस्बियन नहीं बल्कि बॉयज़ हॉस्टल के लड़के ही गे होते हैं। उस टाइम किसको पता था कि एक दिन मैं बीएल स्टोरीज लिखूंगी और यूट्यूब में चैनल खोलकर सबको सुनाऊंगी। अभी तक तो मैंने नहीं किया है, पर मेरा मन है कि कभी किसी फैन फिक्शन में कोई एक कैरेक्टर को मैं उन भैया के जैसा बनाऊंगी। फिलहाल मैंने इस फैन फिक्शन का नाम रखा है Irreversible Reaction। अगर बाद में कोई और अच्छा नाम मिलता है तो ये नाम बदल भी सकती हूँ। ये फैन फिक्शन ज़्यादा बड़ी नहीं होगी, दो तीन पार्ट्स में ही मैं इसे ख़त्म कर दूंगी और लोगों के डिमांड पर ये एक जियानवांग फैन फिक्शन ही होगी। लान वांगजी इंजीनियरिंग पढ़ने घर से दूर एक इंजीनियरिंग कॉलेज में गया है। क्लास शुरू होने से एक दिन पहले वो हॉस्टल पहुंच गया था। हॉस्टल के रूम में जाकर उसे पता चला कि एक रूम में तीन बेड है, पर पूरा दिन वेट करने के बाद भी उसके रूम में कोई और नहीं आया। लान वांगजी पूरा दिन रूम में अकेला ही रह गया। उसे याद आया कि उसके स्कूल के सूसे ने भी इसी यूनिवर्सिटी में एडमिशन लिया है। वो उससे मिलने का सोचता है। सूसे उसका बहुत ज़्यादा क्लोज फ्रेंड तो नहीं है, पर सूसे को जब भी किसी चीज़ की ज़रूरत पड़ती थी वो लान वांगजी के घर आ जाता था। लान वांगजी उसे स्टडी मटेरियल्स भी देता था और पढ़ाई में भी मदद करता था। पता नहीं वो कौन से रूम में है।
लान वांगजी रूम में बोर हो रहा था। शाम को चाय स्नैक्स खाने के बाद वो अपने बिल्डिंग में घूम रहा था। उसका रूम फर्स्ट फ्लोर पर है। ग्राउंड फ्लोर पर dining hall, kitchen, visiting room, common room और हॉस्टल सुपर का ऑफिस है। हॉस्टल में रैगिंग को रोकने के लिए कॉलेज ने फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स के लिए एक अलग हॉस्टल बिल्डिंग अलर्ट किया है, जहां सीनियर्स का आना जाना मना है। अगर कोई सीनियर फर्स्ट ईयर के किसी स्टूडेंट से मिलना चाहता है तो उसे विजिटिंग रूम में वेट करना पड़ता है और फिर वहीं पर मिलकर वापस जाना होता है। घूमते घूमते लान वांगजी की मुलाकात सूसे से हुई। लान वांगजी उसे देखकर बात करने गया, पर सूसे ने बहुत मुश्किल से उससे एक दो शब्द कहा और फिर वो अपने रूममेट्स के साथ चला गया। लान वांगजी धीरे धीरे चलकर टेरेस पर पहुंच गया। घर से दूर आकर वो बहुत अकेला फील कर रहा था। जिस एकलौते इंसान को वो पहचानता था, जिसकी उसने इतनी मदद की है, वो उसे पहचानना ही नहीं चाहता है। लान वांगजी ने डिसाइड किया कि वो फिर कभी सूसे से बात करने नहीं जाएगा। लान वांगजी बहुत देर तक अकेला ही टेरेस पर खड़ा रहा और अपने शहर के बारे में सोचता रहा। उसके रूममेट्स भी अभी तक नहीं आए हैं, पता नहीं वो दोनों कैसे होंगे जिनके साथ उसे रूम शेयर करना है। अगले दिन जब वो रेडी होकर डिपार्टमेंट के लिए निकलने वाला था, तब उसका एक रूममेट आ गया। लान वांगजी उसको हाई बोलकर निकल गया। आज उसके कॉलेज का फर्स्ट दिन है। वो अपने क्लास के लिए लेट नहीं होना चाहता है। वो थोड़ा टाइम लेकर ही जाना चाहता है, क्योंकि उसे इस कॉलेज के बारे में ज़्यादा कुछ पता नहीं है। क्लासरूम में जाकर वो एक खाली जगह देखकर बैठ गया। धीरे धीरे क्लासरूम स्टूडेंट से भर गया। ओरिएंटेशन के बाद जब सारे प्रोफेसर्स चले गए, तब कुछ सीनियर्स आ गए और न्यू स्टूडेंट्स के साथ बातचीत करने लगे। वो लोग सबका नाम, एंट्रेंस एग्जाम में रैंक और घर कहाँ पर, यही सब पूछ रहे थे। सारे सीनियर्स बहुत फ्रेंडली लग रहे थे। लान वांगजी ने चैन की सांस ली। उसने सुना था कि सारे इंजीनियरिंग कॉलेज में ही रैगिंग होती है, खास करके ये बी इंजीनियरिंग कॉलेज तो रैगिंग के लिए बहुत बदनाम है। पर हॉस्टल में भी एंटी रैगिंग सिस्टम है और डिपार्टमेंट के सीनियर्स भी कितने अच्छे से बात कर रहे हैं। उसकी गलतफहमी अगले दिन दूर हुई जब सीनियर्स ने आकर क्लासरूम का डोर लॉक कर दिया और फर्स्ट ईयर के बच्चों से अजीब अजीब काम कराने लगे। सबको उनकी बातें माननी पड़ रही थी। ऐसे तो वो लोग कुछ हार्मफुल नहीं कर रहे थे, पर सबसे बहुत ह्यूमिलेटिंग काम करा रहे थे। वो सब काम कराकर वो खुद तो बहुत हंस रहे थे, पर अगर किसी जूनियर ने गलती से भी हंस दिया तो उससे और ज़्यादा ह्यूमिलेटिंग काम करा रहे थे। उन लोगों ने कुछ लड़कों को चुनकर लाइन से खड़ा कर दिया और उनको कैट वॉक करने के लिए बोल दिया और कुछ लड़कियों के हाथ पेपर और पेन देकर उनको उन्हें पॉइंट्स देने के लिए कहा। लड़कों के कैटवॉक से तो उन लोगों ने बहुत मजे लिए, पर बाद में लड़कियों ने किसको क्यों कितने पॉइंट्स दिए हैं उस बात पर भी उन लड़कियों को ट्रोल किया गया। जब लड़के कैटवॉक कर रहे थे, उन लड़कों में से लान वांगजी का एक रूममेट भी था। उसका नाम उयुक्षा था, जो पिछले दिन लान वांगजी के रूम से निकल जाने के बाद आया था। कल उसे पता नहीं था कि उसका एक रूममेट उसका क्लासमेट भी है। आज जब लड़के कैटवॉक कर रहे थे, तब लान वांगजी की नज़र बस अपने रूममेट पर ही थी। इस लड़के को कैटवॉक करना भी आता है।
वुई पतला और लंबा है, उसके पैर स्ट्रेट और लंबे हैं। कैटवॉक करते हुए वो बहुत अच्छा लग रहा था। उसे बहुत सारी लड़कियों ने ten out of ten points दिया। सुंदर फिगर के साथ साथ उसके पास एक सुंदर चेहरा भी है और उसकी मुस्कान भी बहुत स्वीट है। लान वांगजी को लगा कि कैटवॉक तो ठीक ही है, पर शायद लड़कियां उसकी मुस्कान देखकर ही उसे फुल मार्क्स दे देगी। लान वांगजी का दूसरा रूममेट है निये हुआसंग, वो दूसरे डिपार्टमेंट का है। वुई और निये हुआसंग दोनों ही एक्सट्रोवर्ट है। उन दोनों ने जल्दी एक दूसरे से दोस्ती कर ली थी। उनको देखकर लग रहा था जैसे कि वो दोनों पहले से ही एक दूसरे को जानते हो। उन दोनों का वाइब मैच हो गया था और उन दोनों ने लान वांगजी को भी दोस्त बना लिया था। किसी सीनियर ने लान वांगजी को वुई की तरफ देखते हुए देख लिया। उसने लान वांगजी को बुला लिया और उसे कहा कि वो किसी लड़की से लव कॉन्फेस करे। लान वांगजी डर गया। वो तो ऐसे भी किसी के साथ ठीक से बात नहीं कर पाता है, वो किसी लड़की से कैसे कॉन्फेस करता। लकीली नेक्स्ट पीरियड का टाइम हो गया तो उनकी रैगिंग उस टाइम के लिए वहीं पर ख़त्म हो गई। अगले दिन वो सीनियर्स फिर से रैगिंग करने आ गए और उन लोगों ने लान वांगजी को फिर से बुला लिया। तुम किसी लड़की से कन्फेस नहीं कर पाओगे? एक सीनियर ने पूछा। लान वांगजी ने गर्दन हिलाकर ना कहा। वो उस टास्क को करना नहीं चाहता था। अच्छा ठीक है, उस सीनियर ने कहा। लान वांगजी ने चैन की सांस ली। तो एक काम करो, क्लास की किसी भी लड़के से कन्फेस कर दो, सीनियर ने कहा। किसी को भी, जो तुम्हें पसंद हो। लान वांगजी वो भी नहीं कर पाया। किसी लड़के से कन्फेस करना है ये सुनकर वो और ज़्यादा शर्मिंदा हो गया। वो युवक उसकी तरफ इशारा करने लगा। वो बोलना चाह रहा था कि लान वांगजी उससे कन्फेस कर सकता है, वो दोनों तो दोस्त हैं, इसमें कोई बड़ी बात नहीं होगी। पर लान वांगजी तो नजरें उठाकर भी नहीं देख रहा था। लान वांगजी ने नहीं देखा, पर एक सीनियर ने वुई को इशारा करते हुए देख लिया। उसने वुई को बुला लिया। अब लान वांगजी को वुई से कन्फेस करने के लिए कहा गया। लान वांगजी का चेहरा लाल हो गया। लान वांगजी ये काम भी नहीं कर पाया तो उन लोगों ने वुई को उससे कन्फेस करने के लिए कहा। अच्छे से करना ताकि वो पट जाए, एक सीनियर हंसकर बोलता है। जब तक वो ना पटता है तब तक तुम दोनों को हम छोड़ेंगे नहीं, ठीक है, शुरू हो जाओ। वुई ने अपना कन्फेशन शुरू कर दिया। लान वांग जी, मैं तुम्हें बहुत पसंद करता हूँ, प्लीज तुम मेरे बॉयफ्रेंड बन जाओ। लान वांग जी ने नजरें झुका ली। वुई की बात सुनकर उसे अजीब सा लगने लगा था। ठीक से बोलो, ऐसे कौन पटता है, एक सीनियर ने कहा। वुई ने फिर से बोलना शुरू किया। लान वांग जी, मेरी तरफ देखो, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, क्या तुम भी मुझसे प्यार करते हो? लान वांग जी के कान लाल हो गए। वो नजरें उठाकर भी नहीं देख पाया। वो युवक ने देखा कि सारे सीनियर्स उनके तरफ ही देख रहे हैं। उसे लगा था कि ये बहुत इजी होगा, वो कॉन्फेस करेगा और लान वांग जी हाँ बोल देगा। ये कोई रियल कॉन्फेशन थोड़ी है जो इसमें इतना सोचना है। पर लान वांग जी तो हाँ बोल ही नहीं रहा है।
वुई ने फिर से बोलना शुरू किया, देखो वांग जी, मैं सच में तुमसे प्यार करता हूँ। मैं तुमसे शादी भी करूँगा। मैं तुम्हें ज़िंदगी भर खुश रखूँगा। तुम्हारी खुशी के लिए मैं कुछ भी करूँगा। लान वांगजी जानता था कि वुई बस ऐसे ही ये सब बोल रहा है, पर ये सब बातें सुनकर उसका चेहरा गर्म हो रहा था। उसे फेस उठाने में भी शर्म आ रही थी। अगर वो ऊपर देखेगा तो सबको उसका फेस दिख जाएगा। लान वांगजी जितना भी अपने चेहरे को छुपाने की कोशिश क्यों ना करे, उसके चेहरे की लाली सबको दिख रही थी। सबको मज़ा आ रहा था। पीछे से किसी ने कहा, अब हाँ बोल भी दो। उसकी बात सुनकर सब हंस पड़े। किसी ने सीटी भी बजाया और क्लास के सारे लड़के लड़कियाँ हंस पड़े। किसने कहा है कि तुम लोग हंस सकते हो? एक सीनियर ने कहा। जो हंसेगा, हम उसे यहाँ पर बुलाएँगे। ये बात सुनकर सबने मुँह बंद कर लिया। क्या नाम है तुम्हारा? एक सीनियर ने पूछा। वही वुक्शिया वुक्शिया ने जवाब दिया। और तुम्हारा? सीनियर ने फिर से पूछा। लान वांग जी लान वांग जी ने जवाब दिया। तुम दोनों इस टास्क में फेल हो गए हो। कल तुम्हें नए टास्क दिए जाएँगे। अगर उनमें भी तुम लोग फेल हो गए तो देखना तुम्हारे साथ हम क्या करते हैं। ये कहकर वो सीनियर्स चले गए। मैं तुम्हें पटा रहा था, तुम पट क्यों नहीं रहे थे? वही वुक्शन ने गुस्से से कहा। लान वांगजी हैरान होकर वही वुक्शन की तरफ़ देखता है। ऐसे क्या देख रहे हो? एक हाँ ही तो बोलना था, वही वुक्शन ने कहा। तुम्हारी मदद करने के चक्कर में तो मैं ही फंस गया। I am sorry, लान वांगजी ने धीरे से कहा। सॉरी बोलकर क्या फ़ायदा? वही वुक्शन मुँह बनाकर बोलता है। देखो, अब कल क्या टास्क मिलता है। रूम में जाकर वही वुक्शन ने जब निये हुए संग को ये सब बताया, तब वो बहुत हंसने लगा। उसने भी अपने डिपार्टमेंट के रैगिंग के बारे में बताया। मेरे डिपार्टमेंट में तो कितने बोरिंग बोरिंग काम करा रहे थे। हम तो वो सब करते करते थक गए। कोई बात नहीं, रूम में ही मज़ेदार काम कर लेते हैं, वही वुक्शन ने कहा। चलो कैट वॉक करके दिखाओ, अच्छे से करना, वांग जी तुम्हें पॉइंट्स देने वाला है। मुझे कैट वॉक नहीं देखना, लान वांग जी ने कहा। तुम देखो और तुम ही पॉइंट्स दो। ओ, मुझे लगा तुम्हें कैट वॉक पसंद है, वही वुक्शन ने कहा। रात को खाना खाने के बाद निये हुए संग लान वांग जी को छेड़ने लगा। वो इतने प्यार से तुमसे कन्फेस कर रहा था, फिर भी तुमने हाँ नहीं कहा। क्या तुम्हारी ज़िंदगी में कोई और है? लान वांग जी ने कुछ जवाब नहीं दिया। अरे बताओ भी, निये हुआ संग ने फिर से कहा। उसी वजह से तुमने हाँ नहीं कहा ना? तुम इसे हाँ बोलते तो वो बुरा मान जाता। लान वांग जी ने कहा, ऐसा कोई नहीं है, पर रुक्सियन तो ऐसे बोल रहा था जैसे कि उसे इस काम का बहुत एक्सपीरियंस है। तुम उसे क्यों नहीं पूछते हो कि उसकी कितनी गर्लफ्रेंड्स है?
गर्लफ्रेंड्स, वुई ने कहा। स्कूल में सारी लड़कियां मरती थी मुझ पर, पर मैं तो बहुत संस्कारी लड़का हूँ। मैं लड़कियों के चेहरे की तरफ आंख उठाकर भी नहीं देखता। ओ, तुम्हारी नज़र लड़कियों के चेहरे तक नहीं उठती है, निये हुए संग ने कहा। वाकई बहुत संस्कारी हो तुम, तब तो तुम लड़कियों को उनके चेहरे से नहीं पहचानते होगे। वही वुक्शन मुस्कुराता है। वाह, तुम तो बहुत ग्रेट हो, निये हुए संग बोलता है। मैं तो लड़कियों को चेहरे से ही पहचानता हूँ, बाकी सब कुछ तो मुझे एक जैसा ही लगता है। अरे कुछ एक जैसा नहीं होता है, वही वुक्शन ने कहा। मैं तुम्हें बताता हूँ। तुम लोग चुप करोगे? लान वांगजी चिल्लाता है। सॉरी सॉरी, निये हुए संग बोलता है। तो कैसी है तुम्हारी गर्लफ्रेंड? कहा ना कोई गर्लफ्रेंड नहीं है मेरी, लान वांगजी लेटते हुए बोलता है। उक्शिया तुम बताओ, निये हुए संग ने पूछा। मेरी भी कोई गर्लफ्रेंड नहीं है, वही वुक्शन भी लेट गया। मैं आज तुम्हारे साथ लेट जाऊं? निये हुए संग ने पूछा। क्यों, तुम्हें अकेले में नींद नहीं आती है? पहले किसके साथ सोते थे? वही वुक्शा ने पूछा। ऐसी कोई बात नहीं है, निये हुए संग ने कहा। क्या तुम इतने बड़े होने के बाद भी अपने मम्मी पापा के साथ सोते थे? वही वुक्शा ने पूछा। नहीं, मम्मी पापा के साथ नहीं सोता मैं, बोलकर निये हुए संग भी लेट गया। लाइट ऑफ कर देना, लान वांगजी ने कहा। अगले दिन सीनियर्स ने उन दोनों को नया टास्क दिया। लान वांगजी को डांस करने के लिए कहा गया, पर गाना कौन गाएगा? उन लोगों ने वुई वुक्शन को गाना गाने के लिए कहा। वुई वुक्शन ने पूछा, कौन सा गाना गाऊं? कोई सैड सा गाना गाओ, उन लोगों ने कहा, और तुम उसमें ब्रेक डांस करना। वही वुक्शन गाना गाने लगा तो लान वांगजी नाचने लगा। रैगिंग करने वाले सीनियर्स और फर्स्ट ईयर्स के स्टूडेंट्स सबको हैरान करके वही वुक्शन अपनी सुरीली वॉइस में एक सैड सॉन्ग गाने लगा। उसका गाना सुनकर सब हैरान थे, पर लान वांगजी उसी सैड सॉन्ग के साथ ब्रेक डांस करने लगा। तुम दोनों क्लास के बाद हमसे मिलना, कहकर वो सीनियर्स चले गए। लान वांगजी फ्रस्ट्रेटेड हो गया। आज का टास्क तो उसने पूरा किया था, फिर भी वो लोग उसे परेशान करना नहीं छोड़ेंगे। लान वांगजी चुपचाप अपनी जगह पर बैठ गया। वो युवक्षा भी उसके पास आकर बैठा। तभी तीन लड़कियां आकर वो युवक्षण से बात करने लगी। कल रात शायद वो सच ही बोल रहा था, लड़कियां तो सच में इस पर मरती है। काश उनको पता होता कि वो युवक्षण को उनसे ज़्यादा उनकी बॉडी में इंटरेस्ट है। लान वांगजी उन लड़कियों की तरफ देखता है। उनके कपड़े देखकर उसने सोचा कि ठीक ही है, ये लड़कियां भी अपनी बॉडी ही दिखाना चाहती है। वही वुक्शन के तो मजे ही मजे हैं। वाह वुक्शिया, तुम तो बहुत अच्छा गाना गाते हो, एक लड़की ने कहा। आज क्लास के बाद ग्राउंड में चलकर बैठना, वहाँ हम सब तुम्हारा गाना सुनेंगे। क्लास के बाद तो मुझे उन सीनियर से मिलना है, वही वुक्शन ने कहा। मैं तुम लोगों के साथ नहीं जा पाऊंगा।
सीनियर से मिलने के बाद आ जाना, हम तो शाम तक ग्राउंड में ही रहेंगे, हमारा हॉस्टल तो ग्राउंड के पास ही है। अच्छा देखूंगा, वेई वुक्शान ने कहा। लान वांगजी अपनी नोटबुक में ऐसे ही कुछ स्क्रिबल कर रहा था और उनकी बातें सुन रहा था। वेई वुक्शान तो ऐसे बात कर रहा है जैसे कि उसे लड़कियों में कोई इंटरेस्ट ही नहीं है। ऐसे ही शायद वो अपना क्रेज बढ़ा लेता है। तुम गिटार भी बजाते हो? एक लड़की ने पूछा। बजाता हूँ, वेई वुक्शान ने कहा, पर अभी मैं घर से गिटार लेकर नहीं आया, नेक्स्ट टाइम घर जाऊंगा तो लेकर आऊंगा। ये सुनकर लड़कियां खुश हो गई। वांग जी तुम भी आ जाना, एक और लड़की ने कहा। मैं? लान वांग जी उनकी तरफ देखता है। हाँ हाँ वो भी आ जाएगा, वेई वुक्शान बोल उठा। वो मेरा रूममेट है, मैं उसे ले आऊंगा। लान वांग जी कुछ बोलने जा रहा था पर उसने कुछ कहा नहीं। फालतू में बातें बढ़ाकर कोई फायदा तो नहीं है, जो होगा बाद में देखा जाएगा। सीनियर्स ने उनको और रैग नहीं किया। उन लोगों ने उन दोनों को फ्रेशर्स वेलकम में परफॉर्म करने के लिए कहा। पर भैया यहाँ मेरा गिटार नहीं है, वेई वुक्शान ने कहा। वो हम अरेंज कर देंगे, तुम उसी में प्रैक्टिस कर लेना, एक सीनियर ने कहा। वांग जी तुम भी एक डांस प्रैक्टिस करके दिखा देना। ठीक है, लान वांग जी ने कहा। वो दोनों उसके बाद भी नहीं गए तो एक सीनियर ने कहा, आगे से कोई तुम्हें परेशान करता है तो तुम दोनों मेरे पास आ जाना, ठीक है, अब जाओ। बाहर आकर लान वांग जी ने कहा, क्या आपसे और कोई हमें रैग नहीं करेगा? पता नहीं, वेई वुक्शान ने कहा। चलो अब ग्राउंड में जाते हैं, वो लड़कियां हमारे लिए इंतजार कर रही होंगी। तुम जाओ, लान वांग जी ने कहा, मैं हॉस्टल वापस जा रहा हूँ। हॉस्टल जाकर क्या करोगे? अभी तो दोस्त बनाने का टाइम है, वेई वुक्शान ने कहा। लान वांग जी को मजबूरी में उसके साथ जाना पड़ा, पर जाकर उसे बुरा नहीं लगा। सबके साथ बातें करके गाना गाकर उसे अच्छा ही लगा। दोस्तों आज का पार्ट मैं यही ख़त्म कर रही हूँ। आप लोगों को आज का पार्ट कैसा लगा बताना मत भूलना और वीडियो को लाइक करना भी मत भूलना। आप लोगों ने अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। फिर मिलेंगे नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए बाय।